Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि यदि आपके Instagram पर इस तरह से error आ जाता है तो आप किस तरह से उसे सिर्फ पाँच मिनट में सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, आप इस ट्रिक का यूज सिर्फ एक ही बार कर सकते हैं, यानी आपके Instagram पर पहली बार यह error आया है तो आप इस ट्रिक का यूज एक ही बार करके पाँच मिनट में उस error को हटा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, यदि आपके Instagram पर दोबारा यह error शो हो जाता है, यानी दोबारा यह error आ जाता है आपकी गलती की वजह से, तो दोस्तों आप इस ट्रिक का यूज करके उस error को फिर से नहीं हटा सकते हैं। दोस्तों, उस error को दोबारा हटाने के लिए आपको क्या करना है, आज की इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाला हूं। तो दोस्तों, यदि आप भी जानना चाहते हैं कि यदि हमारे Instagram पर इस तरह का error दोबारा आ जाता है तो हम किस तरह से उसे हटा सकते हैं, तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। और दोस्तों, यदि आपने मेरी पहली वीडियो नहीं देखी है कि आप पाँच मिनट में कैसे इस error को सॉल्व कर सकते हैं यदि आपके Instagram पर पहली बार यह error आया है तो, तो आप आई बटन में जाकर उस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए जानते हैं कि हम किस तरह से दोबारा आए हुए इस error को अपने Instagram पर से हटा सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों, मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपसे एक बात जरूर कहना चाहूंगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा देर ना करते हुए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि यदि हमारे Instagram पर इस तरह से फिर से error आ जाता है try again later वाला, तो हम किस तरह से इसे सॉल्व कर सकते हैं दोबारा से। तो दोस्तों, इसे सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। दोस्तों, स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको सिंपली ओके पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, ओके पर क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर। यहां पर दोस्तों, इस पर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको ऊपर दिखाई दे रहे होंगे थ्री लाइन, आपको इस पर क्लिक करना है। दोस्तों, थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है सेटिंग्स वाले ऑप्शन में। दोस्तों, सेटिंग्स वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे नीचे आ जाना है और आपको एक हेल्प का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको सबसे ऊपर दिखाई दे रहा होगा रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, आपको दोस्तों इस पर क्लिक करना है।
दोस्तों रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन खुलकर आएंगे, जिसमें दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सबसे नीचे वाले रिपोर्ट ए प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप इस तरह के पेज पर पहुंच जाएंगे, जिसमें दोस्तों आपको जो आपने स्क्रीनशॉट भेजा है यहाँ पर प्लस वाले निशान पर क्लिक करके उस स्क्रीनशॉट को यहाँ पर ऐड कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, मैं ऐड कर लेता हूं। यहां पर आपको उसे ऐड कर लेना है। दोस्तों ऐड करने के बाद आपको यहां पर इस प्रॉब्लम के बारे में लिख देना है कि आपके Instagram पर यह प्रॉब्लम आ रही है। दोस्तों आपको इंग्लिश में लिखना है। दोस्तों मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, आप इसके डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं कि आपको क्या लिखना है, आप वहां से कॉपी करके भी यहां पर लिख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको उसे कॉपी कर लेना है और यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। दोस्तों पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर ये स्क्रीनशॉट और यहाँ पर लिखने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर ऊपर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों इस तरह से आपके सामने एक पेज खुलेगा जिसमें आपको टर्न ऑन सेक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप वापस यहां पर आ जाएंगे। आपको फिर से रिपोर्ट ए प्रॉब्लम के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से रिपोर्ट ए प्रॉब्लम वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपनी प्रॉब्लम यहाँ पर पेस्ट कर देनी है और यहाँ आपको स्क्रीनशॉट ऐड कर देना है। उसके बाद आप जब फिर से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सेंड हो जाएगी। तो दोस्तों इसे सेंड करने के 24 घंटे बाद आपके Instagram पर यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो दोस्तों यदि आपके Instagram पर भी दोबारा से यह प्रॉब्लम आ चुकी है तो आप इस तरह से इसे सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।